नमस्कार साथियों, आप सभी का हमारे YouTube channel Vinay study can में स्वागत है। साथियों, आज की इस वीडियो में हम abeo सहायक विकास खंड शिक्षा अधिकारी पेपर टू के लिए शैक्षिक प्रबंधन से संबंधित बहुत ही महत्वपूर्ण MCQs क्वेश्चन सॉल्व करने वाले हैं। यदि आप हमारे चैनल पर पहली बार आए हैं तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा, पास में लगे बेल आइकन को प्रेस कीजिएगा ताकि आने वाले जितने भी वीडियो हैं उनके नोटिफिकेशन आप तक पहुंचती रहे। तो चलिए शुरू करते हैं। आज का हमारा पहला प्रश्न है, नेतृत्व की किस शैली में संपूर्ण शक्तियां नेता के पास केंद्रित रहती है? चार ऑप्शन हैं, देखिएगा। आधिकारिक शैली, प्रजातांत्रिक शैली, हस्तक्षेपी शैली, रूपांतरण शैली। चार ऑप्शन में से कोई एक ऑप्शन सही है। आप नीचे कमेंट बॉक्स में कमेंट कीजिएगा कि कौन सा ऑप्शन सही है। तो इसका सही जवाब है आधिकारिक शैली, ऑप्शन का। अगला प्रश्न है, द्विमार्गी संप्रेषण किस नेतृत्व शैली की विशेषता है? ऑप्शन देखिएगा, रूपांतरण शैली, ऑप्शन ख प्रजातांत्रिक शैली, ऑप्शन ग नौकरशाही, ऑप्शन घ पिता तुल्य शैली। द्विमार्गी संप्रेषण प्रजातांत्रिक शैली का विशेषता है, ऑप्शन ख। अगला प्रश्न है, the leader behaviour description questionnaire L B Q D किस बिंदु पैमाने पर आधारित है? पंच बिंदु पैमाना, चार बिंदु पैमाना, तीन बिंदु पैमाना, द्वि बिंदु पैमाना। इसका सही जवाब होगा पंच बिंदु पैमाना। अगला प्रश्न है, the leader opinion questionnaire L O Q में कितने कथन हैं? ऑप्शन का बीस, ऑप्शन ख तीस, ऑप्शन ग चालीस, ऑप्शन घ पचास। तो इसमें कुल चालीस कथन हैं, ऑप्शन का सही होगा। अगला प्रश्न है, सुपरवाइजरी बिहेवियर डिस्क्रिप्शन क्या मापता है? ऑप्शन देखिए, उच्च अधिकारियों के व्यवहारों का निम्न अधीनस्थों द्वारा प्रेक्षण को, ऑप्शन ख निम्न अधीनस्थों के व्यवहारों का उच्च अधिकारियों द्वारा प्रेक्षण को, उच्च एवं भिन्न दोनों प्रकार के सदस्यों के व्यवहार को, इनमें से कोई नहीं। तो इसका सही जवाब होगा उच्च अधिकारियों के व्यवहारों का निम्न अधीनस्थों द्वारा प्रेक्षण को, ऑप्शन क। फिर अगला प्रश्न है, हर्षे तथा ब्लेनचार्ड द्वारा 1978 में किस नेतृत्व मापन उपकरण का विकास किया गया? ऑप्शन क एल ई ए डी, ऑप्शन ख एस बी डी, ऑप्शन ग एल ओ क्यू, ऑप्शन घ एल बी डी क्यू। तो इसका सही जवाब होगा ऑप्शन क। अगला प्रश्न है, पर्यवेक्षण किन दो शब्दों से मिलकर बना है? परिधन अवेक्षण, पर्यधन वेक्षण, परिधन वेक्षण और पर्यधन अवेक्षण। इसका सही जवाब होगा परिधन अवेक्षण, ऑप्शन क। पर्यवेक्षण की प्रमुख विशेषता है विश्लेषण करना, परामर्श प्रदान करना, संयोजक कड़ी, उपरोक्त सभी। तो इसका सही जवाब होगा विश्लेषण करना, परामर्श प्रदान करना, संयोजक कड़ी, ये तीनों हैं, इसलिए ऑप्शन घ उपरोक्त सभी सही होगा। अगला प्रश्न है, भूमिका एवं दृष्टिकोण के आधार पर पर्यवेक्षण के प्रकार क्या है? चार ऑप्शन दिए हैं, क्षणात्मक, नियंत्रणात्मक, सहयोगी, वैज्ञानिक, रचनात्मक। इसका सही जवाब यही होगा ऑप्शन का। अगला प्रश्न है, व्यक्तियों की संख्या के आधार पर पर्यवेक्षण कितने प्रकार का होता है? ऑप्शन क एक, ख तीन, ग दो और घ चार। तो इसका सही जवाब होगा दो, ऑप्शन ग। अगला प्रश्न है, परंपरागत पर्यवेक्षण प्रविधि किस प्रकार के निरीक्षण पर अधिक बल देती है? अनौपचारिक, औपचारिक, आकस्मिक, तात्कालिक। तो सही जवाब होगा आकस्मिक, ऑप्शन ग। थैंक यू दोस्तों, वीडियो कैसा लगा कमेंट करके हमें बताइएगा। वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिएगा और चैनल पर नया है तो सब्सक्राइब कर दीजिएगा। हंसते रहिए, मुस्कुराते रहिए। Have a good day.